राहुल गांधी जी ने जो बीरा उठाया है और उन्होंने जो कहा है कि नफरत के बाजार में मुहबद की दुकान खोलने निकला हूँ उसको हम लोग गति प्रदान करने के लिए और जो भारत जोड़ो यात्रा में आधनिये राहुल गांधी जी का जुन्वों रहा और जिस तरह से हम लोगों ने भी कई बार जाकर के इंदौर में दिल्ली में कास्मीर में आधनिये आलमगीर आलमसारों साहब और तमाम नेताग जो है हम लोग कार्चकारी अध्यक्ता जादान वर्जी सब लोग हम लोग जाकर के सिरकत किये थे और उस बड़ी यात्रा से जो एक पूरे देश में माहौल बना है उसको हम लोग घर-घर तक पहुचाना चाहते हैं कि आदर निये राहुल गांधी जी आखिर चाहते क्या है वो चाहते हैं कि देश में एक जो तानाओं का माहौल बना हुआ है वो खत्म हो बेरोजगारी जो चरम पर है, वो खत्म हो, जो महंगाई चरम पर है, वो खत्म हो इस नियती से हम सभी लोगों ने एक कार्जक्रम पै किया है चुकि बारतारी को, जो हम लोग मौन सत्यागरह किये, तो मौन सत्यागरह में एक नई ताकत और नई उर्जा का संचार हुआ आपने देखा कितनी बड़ी संख्या में लोगों ने मौन सत्यागरह में भाग लिया और उसके बाद एक प्रियास हम लोगों का है कि हम लोग घर घर तक जाएं उस निमिन 16 जुलाई 2023 से हम लोग भारत जोड़ों की बात आम जनों के साथ अभियान की सुरुवात प्रदेश के हर जीले में प्रखंड में करने जा रहे हैं और इसकी समाप्ती पांच सितंबर को जो सिक्षक दिवस मनाया जाता है उस दिन तमाम जिलों के मुख्यालियों में सिक्षकों को सम्मान दे करके इसका समापन किया जाएगा जीला के महासची प्रभारी विधान सभा के जो सची प्रभारी गन है वो इस अभियान के सुरुवात सोला तारीक को अपने अपने जिलों में अपने विधान सभा छेत्रों में जा करके करेंगे पूरे अभियान के दौरान प्रभारी गन मंदल एमंपंचायत के संगठन की जो पून्ता की बात हम लोग लागातार करते रहते हैं जो हमारे प्रभारी हैं अधनिया विनास पांडे जी उनका लागातार फोकस रहता है कि हमें बूत तक पहुँचना है और इमांदारी से पहुँचना है सिर्फ काग्जों में नहीं पहुँचना है तो हमने अब तक मंडल की कवायत पूरी कर ली है लगभग और पंचायत में भी आदे पंचायतों का की कमीटी बन गई है जो बाकी बचे हैं उसको बनाने का भी काम इस धौरान जो जिन लोगों से मुलाकात होगी उनके साथ मिल करके इस काम को भी हम लोग पूरा करेंगे जो राहुल जी की बात करेंगे जो भारत जोडो यात्रा की बात करेंगे उसकी तस्वीर भी हम लोग सोसल मीडिया पे सेयर करेंगे ताकि जो लोगों की भाबना है कि संदर में उनसे चर्चा हुई है वो सभी लोगों तक पहुंच पाए अगर नी राहूल गांधी जी ने जो कन्या कुमारी से लेकर कास्मीर तक एक तपस्वी की तरह पूरे देश को जोड़ने की कवायद शुरू की उसको हम घर घर तक नहीं पहुँचाएं तो हमें ये लगेगा कि जो लगभग चार महीनों तक पांच महीनों तक लागातार सड़क पर रहे लोगों से दुखदर्द बाटते रहें लोगों की समस्याएं भी सुनते रहें और लागातार पद्यात्रा इतनी बड़ी पद्यात्रा की उनके साथ हम इंसाफ नहीं कर रहे हैं तो उनके बातों को पहुचाने के लिए जो हम लोगों को करना है वो साथ सितंबर को उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा के सुरुवात की थी और यात्रा के सुरुवात में ही भाजपानीत केंद्र सरकार के द्वारा कई तरह के व्याबधान पैदा किये गया और जब भारत जोड़ो यात्रा की सफलता दिखाई देने लगी तब कोरोना का डर भी उनको दिखा करके कोरोना का हवाला देकर इस यात्रा को रोकने के भी कोशिस की गई लेकिन तमाम प्रियासों के बाद बावजूद ना वो जुके ना वो रुके ना वो डरे और लागातार पैदल चलते रहे कस्मीर जब पहुँचने वाले थे तो कस्मीर पहुँचने से पहले सुरच्छा का हवाला देकर के हम सभी को रोका जा रहा था हम लोग जाने से पहले कई बार कई तरह की बाते आई कि उन्हें नहीं जाने दिया जाएगा स्रीनगर नहीं पहुँचने दिया जाएगा लाल चौक पे नहीं जाने दिया जाएगा बाबजूद आदनिय राहूल गांधी जी ने अपने गंतव्य पर पहुँच करके जो भारत जोड़ो यात्रा का संदेश देना था उसको देने का काम किया और हम लोग उसमें लगभग सफल रहे और इसी को देख करके एक बार फिर भाजपानी सरकार ने एक प्रयास शुरू किया और उनकी घबराहट इतनी बढ़ गई कि 24 घंटे के अंदर न्यालय से जो निर्णय आया उसके 24 घंटे के अंदर उनके लोग सभा की सदस्यता समाप्त कर दी गई साइध हिंदुस्तान में पहली बार ऐसा हो रहा होगा क्योंकि साइध ही नहीं मैं पूरे पूर्ण विश्वास के साथ कहता हूँ कि वो एक पहली घटना थी जिसमें 24 घंटे के अंदर ने ने लिया गया उसके बाद उनका मकान खाली कराया गया आपने देखा पूरे देश में किस तरह से लोगों ने स्वागत किया हर घर पे लिख दिया कि राहुल जी मेरा घर आपका घर और आदर्नी राहुल गांधी जी को सरमाथे पे बिठाया अब इनी सारी बातों को ले करके हम जो जिले के कांग्रेश जन है जो जिले में बुद्धी जीवी रहते हैं जो समाज से भी है जो पत्रकार मित्र हैं जो बैपार करने वाले लोग हैं उन सभी के घरों पर जा करके मिलने का काम करेंगे इसमें एक असपश्ट रूप से हिदायत दी गई है कि पूरे साधान वेक्ति की तरह हम घर घर जाएंगे और उनके घर में बात करेंगे उसमें कोई ताम जाम नहीं हो हैं ऑनके साथ 50 लोग जाएं जिला अध्याग जी जार एंढिग साथ 50 लोग जाएं बिल्कुल इंडियुज्यम्प oh चाहे वो जिला का अध्यक्ष हो चाहे जिला का उपाध्यक्ष हो जिला का महासचीव हो सब अपनी अपनी लेवल से और प्रदेश के तमाम पदाधिकारी चाहे उपाध्यक्ष हो चाहे महासचीव हो चाहे सचीव हो चाहे कार्जकारणी के सदसे हो चाहे कार्जकारणी के अम जिस तरह से संगठन मजबूत हुआ है संगठन की कवाय जो हम लोग संगठन सकती करन wanna को कर रहे थे वो पूरी की गई है उस इसाब से हम ये मिस्वास के साथ कह सकते हैं कि हम लोग इसमें सफल होंगे और आप तमाम लोगों से इस द्वरान आपके घर भी जाने का प्रयास करेंगे, एक कप चाय का ज़रू जुगार रखिएगा हम लोग आपके घर भी आने वाले हैं, आधर्नीय आलमगीर आलमसाव जी तमाम मंत्री गंत आधर्नीय जितने हमारे पी एसे के मिंबर्स हैं, जितने AICA मिंबर्स हैं, जितने PCC डेलीगेट्स हैं सब अपने अपने हिसाब से अपने तरीके से प्रयास करेंगे कि जिस भी सहर में जहां भी रहें वहां कम से कम दो चार पाँच लोगों से जरूर साजादा अनुवार जी राकेश्चिना जी उसीव जी साथिस मुईनी जी और आहे हुए यहां पर सभी मेडिया के मित्रों बारा तारिक को मौन सत्तग्रक काज करम हम लोग ने बाब बाई क्यामिंग किये थे और एक काज करम मेरे ख्याल से एक अइतियासिक काज करम हुआ है और उसी दिन हम लोगों ने नीने लिये हैं प्रदेश अद्ध राजिस्था कुझी से बैट कर हम लोगों ने बात करके कि एक अभीजान हम लोग चलाए यह अभीजान साथ सिप्टेमर को राहुल गांदी जी ने कन्योकमारी से लेकर कास्मी तक भारत जोड़ो जात्रा का जो कौन से लाखो लाखो लोगों के बीच में उनका समय सा सूनकर और उसका करने की जो उन्होंने बेडा उठाया है पुशी के देखते हुए जरकन प्रदेश कांगिनिस कमीटी और विदायक देल सारी लोगों को ने मिलकर हम लोग ने नियने लिया है कि हम एक संकल्प लेंगे हम जनता के वीच में जाकर राहुजी के साथ जो ब्यभवार हुआ है भारती जन्ता पार्टी का उस बात को भी हम उजागर करेंगे साथ साथ हमारी सरकार गड़बनन के सरकार में हम लोग कॉंग्रेस पार्टी के तरफ से रहकर हम लोग ने जो काम जो मैन्फेस्ट में जो आदा करका आये थे उस कितने हम कर पाएं जनता के बीच में उस बात को रखने की काम करेंगे और ये भी हम कोसिस करेंगे कि भारतिय जनता पार्टी जिन मुद्दों के लेकर जनता के बीच में आये थे और जनता को इस देश के भोले भाले जनता सीधा साधा जनता को उन्होंने जो गुम्रा करने की काम किया है उस बात को भी हम रखेंगे कि आज भालती जनता पार्टी के इतिहास को उठा कर देखे कि 2014 में जब ये पार्टी अपने चुरावी संबर में आये थे तब ही लोग ने कहा था कि महंगाई हम घटा देंगे बेरोजगारी हम दूर करेंगे दो कोड़ों को हम रोजगार देंगे नो करी देंगे लेकिन नौ सालों में ना उन्होंने बेरोजगारी के लिए ना महंगाई के लिए ना किसानों के लिए ना लोटन वडर के लिए ना बश्टचार के लिए एक भी बात रखने के काम नही में जो चेर परसंट थी यूप एक कर्मेंट की उनके समय में जो हम लोग ने आर्थिक नेती पर जो बदलाव करके यहां की लोगों के खुसियाली लाने की काम किये थे हर चेहरा में मुस्कान लाने की काम किये थे जो बीपील के लोग थे उसको ये पील में लाने की काम हम किय किया उस बात को भी जाने के काम करेंगे अर हम पार्टी केहें हैं कि हमारी करी old और करेंके की यह तक हम लोग पहुंचाने की काम करेंगे घर गर्व तक पहुचाने के करेंगे और राहवुल जी की संगमत हम लोग उनको सुनाने की काम करेंगे धन्यवाद कि सुनाने करेंगे